एक और जहाँ पूरे देश में CAA और NRC को लेकर विरोध प्रदर्शन जारी है वहीं साहिब गंज में भी बहुजन क्रांती मोर्चा द्वारा CAA और NRC को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है CAA और NRC के विरुद में वहुजन करांती मोर्चा के बैनर तले जुलूस निकाली जिसमें सेक्ड़ों लोग शामिल हुए मार्च में शामिल प्रदर्शुनकारियों ने केंद्र सरकार के विरुद में नारेवाजी की वही प्रदर्शनकारी जिला मुख्याले के साकशरता चोक से शुरू कर उपायुक्त कारले से पूर्वा पुलिस लाईन मैदान में जुलूस को समप किया इस बीच जुलूस के आगे पीचे भारी संख्या में पुलिस बल तैनाथ थे अपने प्रदर्शन शांतिपूर्ण तरीके से पुलिस लाइन मैदान में जाकर समाप्त की और किंद्र सरकार को कट घरे में खड़ा करते हुए NRC और CAA को घर समवेदानिक करार दिया इसके साथी देश के ग्रे मंत्रिय में शहा और प्रदान मंत्री के उपर देश में अशांति फैलाने के खिलाफ मुकदम दैर की मांग की वहीं बहुजन करांति मोर्चा द्वारा NRC को लेकर जुलूस प्रदर्चन निकाला गया जिसकी सुरक्षा में पुलिस तैनात रही जुलूस को शांति पूर्वक मैदान में समाप्त कराया गया पंजाब के स्री टीवी के लिए साहिब गंज से पंकज कुमार्क रिपोर्ट